हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं Suraj यादव आपके अपने ही YouTube channel study mega point में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो लेक्चर होने वाला है, लेक्चर होगा ट्वेल्व। दोस्तों आज का जो दिन है नौ वर्ष है दोस्तों, यानी नया दिन है। तो आपको सर्वप्रथम मैं आपको आप सभी दोस्तों और हमारे जो स्टूडेंट हैं उनको सबसे पहले मैं हैप्पी न्यू ईयर की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं दोस्तों। और मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे, व्यस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे। ठीक है मेरे दोस्तों, तो आप अपने सेहत पे विशेष ध्यान दें और अच्छे से पढ़ाई करिए। ठीक है मेरे दोस्तों, आज का जो दिन है, आज से आप एक प्रण लीजिए और उसमें आप अपने आप को अच्छा करने की कोशिश करिए। ठीक है मेरे दोस्तों, तो आप कुछ अच्छा करेंगे तभी दोस्तों आपको अच्छा रिजल्ट आने वाला है। अगर आप अच्छा नहीं करते हैं दोस्तों तो आपका अच्छा रिजल्ट भी नहीं आने वाला है। तो दोस्तों आज का जो दिन है, आज पहला दिन है, इस साल का पहला दिन है दोस्तों। तो आप इस दिन को अच्छे से एंजॉय करिए दोस्तों और अच्छे से पढ़िए। तो दोस्तों आज का जो लेक्चर होने वाला है, लेक्चर होगा ट्वेल्व। दोस्तों इसमें हम आपको सिंक्रोनस मोटर बताएंगे। सिंगल फेज की है दोस्तों, आपको घबराना नहीं है, आपको घबराना नहीं है सर आप सिंगल यहाँ पे सिंक्रोनस मोटर कहाँ से आ गई। तो मेरे दोस्तों single phase synchronous motor का ही दो भाग होते हैं, जिन्हें आप single phase hysteresis motor कहते हैं और जिसे आप single phase reluctance motor कहते हैं। ठीक है मेरे दोस्तों, तो आपको घबराना नहीं है कि भैया सिंक्रोनस मोटर कहाँ से आ गई। बात की जा रही है सिंगल फेज की, तो single phase synchronous motor है मेरे दोस्तों। क्या है? सिंगल फेज की सिंक्रोनस मोटर है। तो यहाँ पे आपको घबराना नहीं है। क्या है, यहाँ पे थोड़ी बातें देख लेते हैं। Single phase synchronous motor synchronous speed पर चलने वाली मोटर है। यह सामान्य निम्न दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं दोस्तों? Single phase hysteresis motor और single phase reluctance motor. तो ये जो आपका single phase synchronous motor का ही दो अंग है, जैसे हमारे दो हाथ हैं वैसे ही single phase synchronous motor के भी दो हाथ हैं। कौन कौन से? Single phase hysteresis motor और single phase reluctance motor. तो आज हम जो बताएंगे दोस्तों आपका होगा Hysteresis motor. दोस्तों Hysteresis motor को जानने से पहले हम आपको इसका थोड़ा कंस्ट्रक्शन बता देते हैं। तो इसमें क्या होती है, आपको थोड़ी बात ध्यान में रखनी होगी। जैसे आपने पढ़ा होगा बी एच कर्व, तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए बी एच कर्व में कैसे आपने दिखाया था, यहाँ पे बी होता है, यहाँ पे एच होता है। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि जब हम यहाँ पे जब हमारी क्या होता है कि जब हम यहाँ से एक इसमें क्या करते हैं, करंट का फ्लो करवाते हैं, तो क्या होता है कि इसमें जो हमारा बी का मान होता है एक नियत गति से बढ़ता है। ये आपको पता होना चाहिए दोस्तों। यह हमारा नियत गति से मतलब कि हमारा एक स्पीड से चलता है और एक ऐसी पॉइंट आती है जहां पे एक कांस्टेंट हो जाता है, नियत हो जाता है, उसके बाद सीधी रेखा में हमारा ऐसे कुछ चलता जाता है। तो दोस्तों इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। जब बात आती है कि हम इसी सप्लाई से डिस्कनेक्ट करते हैं तो ये हमारा उस पाथ पे न आके अपने मार्ग से थोड़ा विचलित हो जाता है। विचलित होने का मतलब है मेरे दोस्तों, जैसे यहाँ से इस रास्ते से न आकर थोड़ा सा ये अपना मार्ग चेंज कर देती है। ठीक है मेरे दोस्तों, क्या किया, मार्ग अपना चेंज किया। अब यही डायरेक्शन दोस्तों यहाँ पे भी होगी हमारी, सेम टू सेम यहाँ पे भी होगी दोस्तों, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। ठीक है, अब उसके बाद चले जाएंगे तो यहाँ पे आपका नियत ऐसे होता चला जाएगा, यानी इसके आगे हमारा कुछ नहीं बढ़ेगा, यानी हमारा हमारा कांस्टेंट पॉइंट यही हो जाएगा। तो दोस्तों इसको अगर हम मिला देंगे तो कुछ आपका ऐसा बन जाएगा कर्व, और यहाँ से भी हम देखेंगे तो हमारा भी यहाँ से भी कुछ ऐसा कर्व प्राप्त होता है। ठीक है मेरे दोस्तों, हालांकि मुझसे सही से बना नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि एक कर्व जो होता है एक गौरैया के टाइप के दिखता है दोस्तों। कैसा दिखता है? गौरैया टाइप का दिखता है, कुछ ऐसा। ठीक है, तो जैसे कि आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि यहाँ से हम जो बोल रहे हैं कि इतनी और इसकी इतनी दूरी को क्या कहते हैं, नियता कहते हैं दोस्तों। यानी बी का मान जो है इतना क्या है, ज़्यादा है। ठीक है, तो इसमें आपको ध्यान में रखना है, बी एच कर्व बोलते हैं दोस्तों। जो आपका ये फिगर बनता है एक गौरैया टाइप का बनता है, तो आपको पता होना चाहिए बी एच कर्व के बारे में। तो बी एच कर्व जब हमारा कुछ, जब हमारा लॉसेस अधिक हो जाता है तो बी एच कर्व क्या होता है, बड़ा बन जाता है। ठीक है मेरे दोस्तों, यानी कहने की बात हमारी कुछ इतनी बनी, बड़ी बनने लगेगी। ठीक है, कुछ ऐसा और बनने लगेगा दोस्तों मेरा। तो इसमें आपको इतनी बातें ध्यान में रखनी है कि जो हमारा ये बनेगा उसमें अगर हमारा यहाँ पे ये जो हमारा कर्व बन रहा है दोस्तों, ये गौरैया टाइप बन रहा है, अगर ये ज़्यादा बन रहा है तो हमारी लॉसेस क्या हो रही हैं, ज़्यादा हो रही हैं। ठीक है मेरे दोस्तों, चलिए आगे की तरफ थोड़ा चल लेते हैं। अब बात आती है इसकी वर्किंग संरचना की, सॉरी कंस्ट्रक्शन की बात की जाए, इसकी कंस्ट्रक्शन यानी संरचना की बात की जाए मेरे दोस्तों, तो संरचना आपका जैसे आपने split phase induction motor पढ़ा था दोस्तों, तो उसी के प्रकार है। तो इसमें हम पढ़ रहे हैं Hysteresis motor. तो दोस्तों आपका जो ये रोटर होता है, ये जो रोटर होता है मेरे दोस्तों, इसमें क्या होता है, ना ही वाइंडिंग होती है और बहुत ही चिकना होता है। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए, हम एक फिगर बना रहे हैं, ये हो गया आपका कुछ फिगर हो गया। ठीक है मेरे दोस्तों, इसको आप बना लीजिए साफ्ट। साफ्ट किसका होता है, कार्बन स्टील का होता है मेरे दोस्तों। तो इसमें इतनी बातें ध्यान में रखनी है। अब जब जो होता है इसमें क्या होता है, हमारे अंदर वाले भाग में, अंदर वाले भाग में ना ही बाइंडिंग की जाती है। ठीक है, इसमें क्या की जाती है, बाइंडिंग वाइंडिंग नहीं की जाती है मेरे दोस्तों, यानी बाइंडिंग लेस होता है। और बात की जाए हमारा, तो ये जो पार्ट होता है हमारा, ये जो भाग होता है हमारा, ये हमारा होता है मैग्नेटिक, एम जी मैग्नेटिक ये मटेरियल होता है। ये कौन सा होता है, मैग्नेटिक मटेरियल होता है। और इसके अंदर वाले जो भाग, जो हमारे अंदर वाले वो होते हैं मटेरियल होते हैं, वो नॉन मैग्नेटिक मटेरियल होते हैं। कैसा होते हैं तो मेरे दोस्तों, नॉन मैग्नेटिक मटेरियल होते हैं। अब बात की जाए नॉन मैग्नेटिक मटेरियल, तो नॉन मैग्नेटिक मटेरियल क्या होते हैं दोस्तों, कि जो हमारा जो हमारा रोटर में जो प्रॉपर्टी है, तो ये रोटर की जो इसमें प्रॉपर्टी है इसकी मेरे दोस्तों, इसमें होता क्या है कि जो हमारा अगर यहाँ पे इसमें देख रहे हैं हम Hysteresis motor पढ़ रहे हैं, तो दोस्तों इसमें Hysteresis लॉसेस भी अधिक हो रहा है। अगर यहाँ पे हम मैग्नेटिक मटेरियल का यूज करेंगे तो हमारा लॉसेस क्या होगा, बढ़ जाएगा दोस्तों। अगर हम इसके अंदर वाले भाग में मैग्नेटिक मटेरियल का यूज करेंगे तो लॉसेस बढ़ जाएगा। इसी कारण हम इसके बाहर की तरफ में कौन सा मटेरियल यूज करते हैं, मैग्नेटिक मटेरियल यूज करते हैं मेरे दोस्तों। अगर यही मैग्नेटिक मटेरियल अंदर की ओर यूज करने लगे दोस्तों तो क्या होगा हमारा कि लॉसेस अधिक हो जाएगा। जो हमारी बीएच कर्व बन रहा था वो पूरा एक कुछ ऐसा आयताकार बनने लगेगा। कैसा बनने लगा मेरे दोस्तों, आयताकार आपका पूरा बनने लगेगा, कुछ ऐसा पूरा आयताकार दिखाई देगा आपको फिगर। तो दोस्तों इसमें आपको इतनी बातें ध्यान में रखनी है। तो इसके अंदर का कैसा पार्ट होता है, नॉन मैग्नेटिक होता है, ठीक है, नॉन मैग्नेटिक मटेरियल होता है इसमें, और बाहर की तरफ कैसा होता है, मैग्नेटिक मटेरियल होता है। तो आपका ये क्या है, सॉफ्ट होता है, इतना आपको पता होना चाहिए, ठीक है मेरे दोस्तों। ये क्या होता है आपका, सॉफ्ट होता है। अब बात आती है कि इसमें वाइंडिंग नहीं की जाती है मेरे दोस्तों, इसमें क्या होती है, वाइंडिंग नहीं की जाती है, चिकना होता है मेरे दोस्तों। आपको पता होना चाहिए कि जब वाइंडिंग नहीं हो रही है तो इसका क्या होगा, इसमें जो शोर होगा वो बहुत ही लेस होगा। क्या होगा, इसमें जो शोर होगा वो न के बराबर होगा या नहीं होगा दोस्तों। तो इसमें इतनी बातें आपको ध्यान में रखनी है मेरे दोस्तों कि जो हमारा Hysteresis motor है इसकी संरचना तो ऐसे ही बनानी है मेरे दोस्तों। हम आपको दिखाएंगे, आपको संरचना भी अभी दिखाएंगे, पहले आपको सारी बातें अवेयर करा दिया है। चलिए इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए सिंगल फेज की जो सिंक्रोनस मोटर है वो हमारा दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन सी होती है, एक होता है सिंगल phase Hysteresis motor, एक होती है सिंगल फेज reluctance motor. तो इसमें इतनी बातें ध्यान में रखनी है मेरे दोस्तों। चलिए हम आज पढ़ते हैं सिंगल फेज की synchronous sorry single phase hysteresis motor. Hysteresis motor को आज पढ़ेंगे दोस्तों, आज इसको हम समाप्त करेंगे Hysteresis motor को। यह एक विशेष प्रकार की सिंगल फेज सिंक्रोनस मोटर है। कौन सी है, सिंगल फेज सिंक्रोनस मोटर है, जिसके लिए डीसी एक्साइटेशन की आवश्यकता नहीं होती है मेरे दोस्तों। इसको एक्साइटेड करने के लिए डीसी की आवश्यकता नहीं होती है। इसकी संरचना लगभग split phase squirrel cage induction motor के समान या तरह होती है, ठीक है। तो इसमें Hysteresis सॉरी Hysteresis motor में इतनी बातें आपको ध्यान में रखनी है कि इसमें एक्साइटेशन के लिए इसके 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 एक्साइटेशन के लिए डीसी सोर्स की आवश्यकता नहीं होती है। बात आती है कंस्ट्रक्शन की, तो कंस्ट्रक्शन में दोस्तों जैसे कि आपने पढ़ा है split phase induction motor, same to same वही चीजें अगर यहाँ पे कॉपी कर देंगे तो कोई बात नहीं। इसकी संरचना split phase induction motor के समान ही होती है। कैसी होती है मेरे दोस्तों, split phase induction motor के ही समान हमारी इसकी संरचना भी होती है। क्या कर रहा है आगे, इसको परमानेंट कैपेसिटर टाइप स्टेटर तथा शेडेड पोल टाइप स्टेटर के रूप से निर्मित किया जाता है। इसमें हमारा जो होता है परमानेंट कैपेसिटर तथा शेडेड पोल टाइप का स्टेटर का यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसका रोटर चिकने बेलनाकार संरचना का होता है दोस्तों तथा कठोर चुंबकीय पदार्थ से निर्मित होता है। यानी बात की जाए तो यह हमारा जो होता है कौन सा Hysteresis motor जो होता है कठोर चुंबकीय पदार्थ का बना होता है। यह मोटर स्थिर गति से सिंक्रोनस स्पीड तक एक समान टार्क तथा ध्वनि रहित सिंक्रोनस स्पीड उत्पन्न करता है। तो ये आपको हमने सारी बातें बता दी है दोस्तों कि इसमें जो हो ध्वनि होता है वो लेस होता है, नहीं होता है, ध्वनि रहित होता है ये हमारा। आगे क्या है, इसके रोटर के आंतरिक भाग में नॉन मटेरियल, यानी हमने पहले ही बता दिया कि इसके जो आंतरिक भाग में non material, non magnetic material का यूज कर रहे हैं वो कौन सा है मेरे दोस्तों, एल्यूमिनियम का यूज करते हैं इसके नॉन मैग्नेटिक मटेरियल में। नॉन मैग्नेटिक मटेरियल क्या होता है, एल्यूमिनियम होता है, जो हम यहाँ पे यूज करेंगे आपके रोटर में। तथा बाह्य भाग में मैग्नेटिक मटेरियल हाई क्रोम की रिंग होती है। कैसी होती है मेरे दोस्तों, हाई क्रोम की रिंग होती है। जो मैग्नेटिक मटेरियल होता है हाई क्रोम की रिंग होती है, ठीक है। इसमें हिस्टेरिसिस लूप अधिक होता है, जो हमारा लूप बनता है अधिक होता है, जो हमने आपको बताया। इसके रोटर में कोई स्लॉट नहीं होते हैं मेरे दोस्तों, कोई स्लॉट नहीं होता है तथा वाइंडिंग भी नहीं होती है, इसलिए इसमें शोर नहीं होता है। शोर क्या होता है, नहीं होता है, शोर एकदम नहीं होता है मेरे दोस्तों। अब बात आती है Hysteresis motor की आंतरिक संरचना की। तो आंतरिक संरचना यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मेरे दोस्तों, इसकी आंतरिक संरचना तो आप देख पा रहे होंगे। ये बात की जा रही थी हमारी मैग्नेटिक मटेरियल ये यूज की जाती है बाहर, अगर यही अंदर करते तो दोस्तों क्या होता कि हमारा हिस्टेरिसिस लॉस क्या हो जाता, अधिक हो जाता मेरे दोस्तों। हिस्टेरिसिस लॉस अधिक हो जाता तो हमारा जो बी एच कर्व बनता वो पूरा कैसा बनता, आयताकार बनता, ठीक है मेरे दोस्तों। तो इतनी आपको बातें ध्यान में रखनी है। अब बात आती है इसके अंदर का, यानी जो इसके आंतरिक भाग होता है वो नॉन मैग्नेटिक मटेरियल एल्यूमिनियम का यूज करके हम इसको बनाते हैं, ठीक है मेरे दोस्तों। चलिए इसकी वर्किंग को भी समझ लेते हैं धीरे से। वर्किंग क्या है मेरे दोस्तों, वर्किंग वेरी सिंपल है, इसको थोड़ा ध्यान में रखेंगे। क्या है कि Hysteresis motor का कार्य सिद्धांत शेडेड पोल मोटर के समान होती है। जो जैसे आपने शेडेड पोल induction motor की वर्किंग पढ़ी थी दोस्तों, वैसे ही आप इसको भी समझ, समझ सकते हैं। इस मोटर के रोटर को चिकना एवं बेलनाकार क्रोम स्टील का बनाया जाता है। तो हमने आपको बनाया, ये किसका बनाया है मेरे दोस्तों, जो हमारा रोटर होता है बेलनाकार क्रोम स्टील का बनाया जाता है। किसका, आपको हम पहले ही बता दिए हैं, कंस्ट्रक्शन में आपको ये सारी चीजें लिखी हुई हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है मेरे दोस्तों। तो इसका जो रोटर होता है क्रोम स्टील का बनाया जाता है। क्रोम स्टील की धारण क्षमता, धारण क्षमता क्या होती है, उच्च होती है। इसमें इतनी बातें ध्यान में रखनी है आपको, इसलिए इसमें हिस्टेरिसिस ध्वनि, हिस्टेरिसिस लॉस, हिस्टेरिसिस लॉस उच्च होता है। तो दोस्तों इस इतनी बातें आपको इसमें, इस जो हमारी वर्किंग है इसमें इतनी बातें आपको ध्यान में रखनी है। जब स्टेटर को सप्लाई से संयोजित किया जाता है, अब यहाँ से हमारी मेन पॉइंट आती है, ठीक है। जब स्टेटर को सप्लाई से संयोजित किया जाता है तो उसमें प्रत्यावर्ती फ्लक्स उत्पन्न होता है।
हम यहाँ पे एसी सॉरी सिंगल फेज पढ़ रहे हैं, सिंगल फेज एसी की सारी मोटरें होंगी दोस्तों। इसमें हम जब एसी ही क्या करेंगे, प्रवाहित करेंगे, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, एसी करंट को देंगे। जब इसमें क्या करते हैं तो इसमें प्रत्यावर्ती फ्लक्स उत्पन्न होता है। जब हम संयोजित करते हैं सप्लाई से तो क्या होता है, इसमें प्रत्यावर्ती फ्लक्स उत्पन्न होता है, ठीक है। अब प्रत्यावर्ती फ्लक्स उत्पन्न हो गया तो दोस्तों क्या होगा, जिससे रोटर की विपरीत पोलैरिटी के कारण फ्लक्स डेंसिटी असमान हो जाता है और रोटर घूमने लगता है। तो दोस्तों हमारा काम क्या होता है, मोटर को घुमाने का। तो हमने मोटर को तो घुमा ही दिया दोस्तों। लास्ट में हमने क्या किया, मोटर को घुमा दिया। तो रोटर हमारा सॉरी जो हमारी मोटर है वो घूमने लगी। तो दोस्तों हमारी वो कंडीशन कौन सी बन गई, रनिंग कंडीशन की, ठीक है। तो रोटर की सॉरी वर्किंग तो आपको समझ में आ गई होगी कि क्या है Hysteresis motor, क्या है सॉरी Hysteresis motor का जो वर्किंग है वो क्या है। तो इसकी वर्किंग क्या है, शेडेड पोल induction motor के समान होती है। इतनी बातें आपको समझ में आ गई होगी। इसका रोटर जो होता है चिकना होता है तथा यह बेलनाकार क्रोम स्टील का बना होता है, ठीक है। इतनी बातें आपको समझ में आ गई होगी। क्रोम स्टील की धारण क्षमता क्या होती है, उच्च होती है, हिस्टेरिसिस लॉस क्या होता है, अधिक होता है। जब इसके रोटर में सब सॉरी जो जब इसके स्टेटर को सप्लाई से संयोजित किया जाता है तो इसमें क्या होता है, प्रत्यावर्ती फ्लक्स उत्पन्न होता है। प्रत्यावर्ती फ्लक्स उत्पन्न हो गया दोस्तों तो जो हमारी रोटर की पोलैरिटी होती है वो फ्लक्स के फ्लक्स डेंसिटी के कारण असमान होती है। जो हमारा जब हमारा फ्लक्स डेंसिटी असमान हो गया दोस्तों तो हमारा रोटर क्या होगा, घूमने लगता है। इतनी बातें आपको ध्यान में रखनी है। तो हमने आपका रिवीजन भी इसी तरह करवाया भी दिया दोस्तों, आपको पता भी हो गया होगा। चूंकि अब देखिए ये इतनी बातें तो वर्किंग की हो गई, थोड़ी और बात है इसको भी जान लेते हैं। चूंकि मोटर के सॉरी चूंकि मोटर के रोटर में कोई वाइंडिंग नहीं होता है और यह चिकना होता है, अतः यह मोटर बिना आवाज किए हुए चलती रहती है। तो दोस्तों ये सब पुरानी बातें हैं, आप यहाँ पे लिख सकते हैं, जैसे हमने आपको कंस्ट्रक्शन में बताया वहाँ पे भी ऐसी ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, यहाँ पे भी लिख सकते हैं। बात आती है कि आपका नोट्स कितना अच्छा है दोस्तों, उस पर आपको एग्जामिनर अच्छा नंबर देगा। अब बात आती है application ऑफ Hysteresis motor, इसका उपयोग सबसे ज़्यादा कहाँ किया जाता है दोस्तों, तो इसका उपयोग हम आपको बताएंगे। इसका सबसे ज़्यादा उपयोग देखेंगे दोस्तों तो इसका सबसे ज़्यादा उपयोग रिकॉर्डिंग में किया जाता है, ठीक है। आप रिकॉर्डिंग में इसका यूज ज़्यादा करेंगे। किसका, आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि Hysteresis motor का यूज सबसे ज़्यादा कहाँ किया जाएगा, तो दोस्तों आपको बताना है कि Hysteresis motor का यूज सबसे ज़्यादा हम Hysteresis motor का यूज सबसे ज़्यादा हम रिकॉर्डिंग के लिए उच्च रिकॉर्डिंग के लिए यूज करते हैं। तो आइए देखते हैं थोड़ी बातें जो हैं इसमें, उसको देख लेते हैं। पहली पॉइंट इसमें देखिए, इस मोटर के अनुप्रयोग निम्नलिखित हैं। ध्वनि उत्पन्न करने वाले उपकरणों में इसका पहला उपयोग है, ध्वनि उत्पन्न करने वाले उपकरणों में Hysteresis motor का यूज किया जाता है। ध्वनि रिकॉर्डिंग उपकरणों में, जैसे आपने रिकॉर्डिंग किया है तो उसमें भी क्या होता है, Hysteresis motor का यूज किया किया जाता है। किसमें, रिकॉर्डिंग वाले इंस्ट्रूमेंट में, ठीक है।
उच्च गुणवत्ता वाले रिकॉर्डर प्लेयर में, तो रिकॉर्डर प्लेयर में भी इसका यूज कर, यानी बात की जा रही है रिकॉर्डिंग के क्षेत्र में जो भी चीजें होंगी वो हम इसमें यूज कर लेंगे Hysteresis motor का। अब बात आती है एक चीज और, इसमें जो हमारा वो घड़ी वाली होती है, पेंडुलम घड़ी होती है जो, उसमें भी कौन सी मोटर यूज की जाती है, तो उसमें Hysteresis motor का यूज किया। देखिए समय युक्तियों में, यानी समय युक्तियां आप चाहे जो भी हो, अब चाहे वो एसी की हो चाहे डीसी की हो, क्या कह रहा है, समय युक्तियों में, विद्युत घड़ियों में, टेलीप्रिंटर्स में इनका यूज किया जा रहा है मेरे दोस्तों। तो यूजेस से आप इनका जान चुके हैं। अगर आपको इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में भी जानना है दोस्तों तो प्लीज़ आप कमेंट करिएगा। और मैं आपको नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए दोस्तों आपसे विदा लेता हूं इस लेक्चर से। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।